हाय गाइस, मेरा नाम है Kalpesh Garg और अपने इस वीडियो में आप सभी का मैं वेलकम करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि ये जो ब्लूटूथ का हेडफोन है इसको आप इस laptop से कैसे कनेक्ट कर पाएंगे। दोस्तों, बहुत ही आसान तरीका है, पूरी डिटेल यहाँ पर मैं बताने वाला हूँ, लेकिन उससे पहले एक खास निवेदन कि आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि डेली रूटीन में काम आने वाले उपयोगी वीडियो का ट्यूटोरियल मैं हमेशा अपने इस यूट्यूब चैनल पर डालता रहता हूँ। तो आइए अब वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो आप इसको पावर ऑन कर लीजिए। ये देखिए, मैं इसको पावर ऑन कर लेता हूँ, बीच वाले बटन को दबा के रखूँगा और ये जो ब्लू कलर की लाइट चालू हो गई है। अब दोस्तों आपको क्या करना है, आपके laptop में यहाँ पर ये जो नीचे वाली ट्रे है इसको क्लिक करो और ये जो ब्लूटूथ का आइकन आ रहा है इसके ऊपर क्लिक करो और यहाँ पे हमें ऐड अ ब्लूटूथ डिवाइस करना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करोगे इस तरह का इंटरफेस आएगा। अगर आपके पास यहाँ पे ब्लूटूथ का आइकन ये नहीं आ रहा है तो आप यहाँ पर नीचे सर्च बार में सर्च करो ब्लूटूथ और इसको आप ओपन कर लीजिए। अब देखिए यहाँ पर आपको करना है ऐड ब्लूटूथ डिवाइस। यहाँ पर ऊपर आपको ये जो ब्लूटूथ वाला दिखाई दे रहा है इसके ऊपर क्लिक करें। अब जैसे ही आप करेंगे ये देखिए आपको टी जी सिक्सटी फोर यहाँ पर दिखाई दे रहा है, तो हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं, कनेक्टिंग, और ये देखिए क्या लिखा है, your device is ready to go, connected voice and music. तो अब दोस्तों हम इस laptop में गाने सुनेंगे तो हमें इसके अंदर सुनाई देगा, और अगर हम कोई मूवी भी देख रहे हैं तो भी हमें इसके अंदर सुनाई देगा। देखिए मैं आपको करके बता देता हूं। अभी यहां पर मैं एक वीडियो चलाने वाला हूं। laptop में आवाज नहीं आएगी, इसका मतलब यह है कि वो इसके अंदर चल रहा है।
देखिए एक वीडियो चलेगा। ये देखिए वीडियो चालू हो चुका है।
तो आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें और शेयर करें। चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आज तक के लिए इतना ही, अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय भारतीय सेना।